सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
फ्रेंड्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की WORKSHEET 16 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। डेट है इस WORKSHEET की 15 सितंबर 2021। कक्षा 8 की WORKSHEET है। विषय सामाजिक विज्ञान है। टॉपिक है भूमि, भूमि का उपयोग, भूमि संरक्षण। तो भूमि के बारे में पढ़ते हैं। भूमि सबसे महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों में से है। ये पृथ्वी की सतह के कुल क्षेत्रफल का लगभग 30% हिस्सा है और इस छोटे प्रतिशत के सभी हिस्से रहने योग्य नहीं हैं। मतलब ये क्या कह रहे हैं कि हमारी पृथ्वी का केवल 30% हिस्सा ऐसा है बच्चों जिस पर हम रहते हैं, हम निवास करते हैं। इसके अलावा बाकी 70% हिस्से पे या तो बहुत कम जनसंख्या रहती है या वो रहने योग्य नहीं है। दुनिया के विभिन्न हिस्सों में आबादी का समान वितरण मुख्य रूप से भूमि और जलवायु की विभिन्न विशेषताओं के कारण है। क्यों? क्योंकि उसकी भूमि की विशेषताएं ऐसी हैं, इसलिए वहाँ पर बहुत कम लोग रहते हैं या तो लोग रहते ही नहीं हैं। जैसे बीहड़, स्थलाकृति, उबड़ खाबड़ जगह हो या पहाड़ों का खड़े ढलान वाला स्थान या जल जमाव के लिए जहाँ पर निचले इलाके होते हैं वहाँ पर जल जमा हो जाता है, या फिर रेगिस्तानी इलाके या घने जंगल वाले इलाके आमतौर पर कम आबादी वाले या निर्जन हैं। कम आबादी वाले या निर्जन का मतलब वहाँ कोई भी नहीं रहता। मैदान और नदी घाटियाँ कृषि के लिए उपयुक्त भूमि प्रदान करते हैं। यहाँ साइड में लिखा हुआ है, क्या आप जानते हैं विश्व की 90% जनसंख्या भूमि क्षेत्र के 30% भाग पर ही रहती है। शेष 70% जनसंख्या भूमि या तो विरल जनसंख्या है या वह निर्जन है। ये कह रहे हैं बच्चों, जो 90% जनसंख्या है हमारी वो केवल 30% भूमि पर रहती है। ठीक है, अब अगर 70% की बात करें, इसमें से जो 70% बची वहाँ पर या तो बहुत कम जनसंख्या रहती है या तो रहती ही नहीं है। ठीक है, खाली पड़ी है वो जगह। अब आगे देखते हैं भूमि का उपयोग। देखते हैं विभिन्न उद्देश्यों जैसे कृषि, वानिकी, खनन, भवन निर्माण, सड़कों और उद्योगों की स्थापना के लिए किया जाता है। इसे आमतौर पर भूमि उपयोग कहा जाता है। भूमि का उपयोग भौतिक कारकों जैसे स्थलाकृति, मिट्टी, जलवायु, खनिज और पानी की उपलब्धता से निर्धारित होता है। जनसंख्या और प्रौद्योगिकी जैसे मानवीय कारक भी भूमि उपयोग पैटर्न के महत्वपूर्ण निर्धारक हैं। भूमि को स्वामित्व के आधार पर निजी भूमि और सामुदायिक भूमि के रूप में भी वर्गीकृत किया जा सकता है। निजी भूमि व्यक्तियों के स्वामित्व में है, जबकि सामुदायिक भूमि आम समुदाय के लिए चारा, फल, नट या औषधीय जड़ी बूटियों के संग्रह के रूप में उपयोग की जाती है। इन सामुदायिक भूमि को आम संपत्ति संसाधन भी कहा जाता है।
तो पहले ये देख लेते हैं हम भूमि का उपयोग कहाँ कहाँ होता है। खनन के लिए, भवन निर्माण के लिए, कृषि के लिए, सड़कों के लिए, उद्योगों के लिए, वनों के लिए। अब आगे देखते हैं, लोग और उनकी मांग बढ़ रही है, लेकिन भूमि की उपलब्धता सीमित है। भूमि की गुणवत्ता भी जगह जगह भिन्न होती है। लोगों ने वाणिज्य क्षेत्रों के निर्माण, शहरी क्षेत्रों में आवास परिसरों और ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि भूमि के विस्तार के लिए आम भूमि का अतिक्रमण करना शुरू कर दिया। आज भूमि उपयोग पैटर्न में व्यापक परिवर्तन भी हमारे समाज में सांस्कृतिक परिवर्तनों को दर्शाते हैं। कृषि और निर्माण गतिविधियों के विस्तार के कारण भूमि का क्षरण, भूस्खलन, मिट्टी का कटाव, मरुस्थलीकरण पर्यावरण के लिए बड़ा खतरा है। अब लास्ट में देखते हैं बच्चों, भूमि संरक्षण। बढ़ती जनसंख्या और उनकी बढ़ती मांग के कारण वन आवरण और कृषि योग्य भूमि का बड़े पैमाने पर विनाश और इसने प्राकृतिक संसाधन खोने का डर भी पैदा किया है। इसलिए भूमि की गिरावट की वर्तमान दर को रोकना होगा। वनों की कटाई, भूमि पुनर्ग्रहण, रासायनिक कीटनाशक और उर्वरकों का विनियमित उपयोग और अतिवृष्टि पर जांच भूमि संसाधनों के संरक्षण के लिए उपयोग किए जाने वाले कुछ सामान्य तरीके हैं। अब यहाँ पहला क्वेश्चन है, हमारे लिए भूमि क्यों आवश्यक है? तो देखिए वर्कशीट में आप इतना लिखेंगे, विभिन्न उद्देश्यों, यहाँ से आंसर वन स्टार्ट करेंगे, जैसे कृषि, वानिकी, खनन, भवन निर्माण, सड़कों और उद्योगों की स्थापना के लिए, ठीक है। बस इतना लिखकर उद्योगों की स्थापना के लिए फिर आप लिख देंगे स्थापना के लिए के बाद भूमि आवश्यक है, तो आपका आंसर नंबर वन कंप्लीट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों, भूमि क्षरण के किन्हीं दो कारणों के नाम लिखिए। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, ये है आपका आंसर नंबर टू, ठीक है। मैं यहाँ लिख देती हूँ आंसर टू, ये है कृषि और निर्माण गतिविधियों के विस्तार के कारण, बस यहाँ तक है आपका आंसर नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, भूमि क्षरण से बचाव के क्या तरीके हैं। तो देखिए ये है आपका आंसर नंबर थ्री, आप लिखेंगे वनों की कटाई पर रोक, वृक्षारोपण, मतलब हमें वनों की कटाई पर तो रोक लगानी चाहिए और अधिक से अधिक वृक्ष लगाने चाहिए, ठीक है, वृक्षारोपण, रासायनिक कीटनाशक और उर्वरकों का विनियमित उपयोग आदि, ये सब करके क्या कर सकते हैं हम, भूमि क्षरण से बचाव कर सकते हैं। तो ये आपका आंसर सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, फर्स्ट आपका वर्कशीट में से ही मैंने यहाँ पर निशान लगवा दिया है। ओके स्टूडेंट्स, तो आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.